फैनेली दोस्तो इस वीडियों बात करेंगी बोलीवूट की चार लेट्स्ट मूवी के अभी तकके और आजकी बाक्श ऑफ़िस कलेक्शन की बारे में तो बात करेंगे दोस्तो इस चारो मुवी आज कितना कलेक्शन कर रहे हैं इस मुवी अभी तक टोटल कितना कलेक्शन कर लिया है और कौन सी मुवी हो चुकी है बॉक्स सब्सक्राइब कर लेते हैं शुरू आप लोगों से रिक्वेस्ट वीडियो को लाइक करें चनल को सब् चर confir करें दोस्तों सारुक खांट सनी डेओल अक्चा कुमार हों दोस्तों राजवीर डेओल को आप इंडिया का बैतरीचे स्परिश्टार मानते या वीडियो को दिल से लिएक जरू कर ले हैं दो सबस्ते पहला बात का लेते हैं शनी डेओल की मुवी दोनों के बारे में तो दोस्तों इस मूवी को अब नीस वरजातिया के डारेक्शन बनाय गया था बाइं इस मूवी का बज़ड था 30 कलो रुपई इस मूवी राजबीर देवल के साथ पलोमा डिलो अहम किरदार मेनेजर आय थी बात करें दोस्तों इस मूवी के बॉक्स ओफिस कलेक्शन के दोस्तों दोनों मूवी ने पहले दिन इंडियन बॉक्स ओफिस पर 1 करोल 80 लाख रुपई की कमाई की थी दूसरे दिन इस मूवी ने 2 करोल 5 लाख रुपई की कमाई की थी पहिं दोस्तों तीसरे दिन इस मूवी ने 2 करोल 75 लाख रुपई की कमाई की थी पहिं दोस्तों मंडे को इस मूवी ने 75 लाख रुपए कमाई तो आज दोस्तों इस मूवी को बॉक्स ओफिस पर 6 लाख रुपए की कमाई कर ली थी जहाएं दोस्तों इस मूवी का बजट थीज कड़ोर इस मूवी न अभी तक अबने बजट को रेकॉबर नहीं कर पाया है और दोस्तों बात करेंगे बॉलेवर के खिलाड़ी कुमार अक्षा कुमार की मुवी मिसन रानी गंज के पांच दिनों की बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में तो दोस्तो इस मुवी को टीनू सुरेश देसाई की डारेक्शन बनाया गया था वहीं इस मुवी का बजट था साथ कडोर बजट मुवी में अक्षा कुमार परनेती चोप्ड़ा अहम किरदार में ज़र आये थे बात करें दोस्तों मिसन राणी गंज की बॉक्स ओफिस कलेक्शन के तो दोस्तों इस मूवी को काफी अच्छे रिव्यू मिले थी लेकिन दोस्तों इस मूवी ने बॉक्स ओफिस पर कोई खास कमा लें किया इस मूवी ने काफी कम ओपनिंग की है इस मूवी ने पहले दिन इ करोड 20 लाख रुपए की कमाई की थी बैंदोस्तो मिसन रानी गंज मुवी को आज बॉक्ट आफिस पर 5 माँ देना बैंदोस्तो ये मुवी आज 5 में दिन 1 कलो रुपए की कमाई कर रही है इसे एक साथ दोस्तो इस मुवी न अभी तक टोटल इंडियन बॉक्ट आफिस पर 5 दिनों में 14 कलोर 80 लाख रुपए की कमाई कर लिए और टोटल वल्ड वैड बॉक्ट आफिस पर 19 कलोर रुपए की कमाई कर लिए जहां दोस्तो इस मुवी का बजट है 60 कलोर रुपए तो बैंदोस्तो ये मुवी ते बजट के 50 पर सेंट भी रिकवर नहीं कर पाई दोस्तो अभी तक है कलेक्शन के एसाफ से मिसन रानी गज़ मुवी बॉक्स आफिस पर एक डिजास्टर मुवी सावेत हो चुकी है वही दोस्तो अब बात करेंगे बॉलीवड के और इंडिया के सबसे बड़े सुपरस्टार सारुक कान की मुवी जवान के बारे में तो दोस्तो जवान मुवी को बॉक्स आफिस पर 34 दिन का समय हो चुका है वही दोस्तो इस मुवी को एटली कुमार के डारेक्शन बनाए गया था इस मुवी का बजट था 250 करोड़ वही दोस्तो इस मुवी को दोटल दुनिया वर में 10,000 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था दोस्तो सारुक कान इंडिया के नहीं तो पूर दुनिया के सबसे बड़े सुपरस्टारों में गिंती होती वही दोस्तो इनकी मुवी को काफी ज़्यादा स्क्रीन पर रिलीज किया जाता है बात करें दोस्तो जवान मुवी के बॉक्स ओफिस कलेक्शन कित इस मुवी ने पहले दिन इंडियान बॉक्स ओफिस पर 24,50 लाख रुपई कमाई थे वहीं दोस्तो इस मुवी ने पहले दिन इंडियान बॉक्स ओफिस पर 660 कलो रुपई का कलेक्शन किया था इस मुवी ने दोस्तो 32 में दिन इंडियान बॉक्स ओफिस पर 2,96 लाख रुपई कमाई की थी पहिं दोस्तो जवान मुवी ने शुरुआ थी 32 दिनों में total Indian box office पर 624 कलोर net collection कर लिया था, 32 दिनों में total worldwide box office पर 1179 रुफा का collection कर लिया था, पई दोस्तों इस मुवी ने के तेंटिसमे दिन Indian box office पर 1525 रुपाय कमाई तो इस मुवी आज 1 कलोर रुपा क कलेक्शन कर रही है, इसी तरह दोस्तों ज़वान मुवी के 34 दिनों क टोटल इंडिया नेट कलेक्शन 626 कलो रुपे हो जोगा है और टोटल वल्ड वैड बॉक्स ओफिस कलेक्शन 1120 कलो रुपे का हो चुका है तो दोस्तो सारुक कान की मुवी जवान बॉक्स ओफिस पर एक औल टेम मेगा ब्लग वेस्टेम मुई सावित हो चुकी है जो दोस्तो बॉल्ड की अब तक किस सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मुवी बन चुकी है वहीं दोस्तो आब बात कर लेते हैं बॉल्ड के सबसे बड़े एक्शन हीरो सनी दोवल की मुवी गदर टू के टोटल लेफ्ट हैं बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में गदर टू मुवी को अनिल सर्मा की डारेक्शन बना गया था वहीं इस मुवी का बजड था असी कलो रुपए इस मुवी को अड़ितिस सो स्क्रिन पर रेलेज़ किया गया था इंडियन वॉक्स ओफिस पर बात करें दोस्तो इस मुवी के स्टार कास्टिक तो इस मुवी पाइल उत्तकर शर्मा एम करदार में जराय थे वहीं बात करें गिदर टू मुवी के बॉक्स ओफिस कलेक्शन के तो इस मुवी न पहले दिन इंडियन बॉक्स ओफिस पर 40 करोड 10 लाक रुपए की कमाई की थी इसे साथ दोस्तों इस मुवी न पहले हफ्ते में इंडियन बॉक्स ओफिस कलेक्शन की बात करने तो अभी तक इस मुवी टोटल इंडिया से नेट कलेक्शन कर लिया है पांसो चब्श करोड 10 लाक रुपए का अभी तक टोटल बल्डवेट बॉक्स ओफिस पर 608 से कड़ो रुफा का कलेक्शन कर लिया है तो दोस्तों गदर टू अल टेम ब्लोगवस्टर मुवी साबित होई थी, जो च्तिनि देवर की कैरियर की अब तक की सबसे बड़ी मुवी बनी है ये Hindी बाकसा में कमाई करने की मामले में जवान के बाद दूसरी वॉली चिए सब से शारा मुवी को देखा आये तो दोस्तों आपकी सबसे फैबर प्रिट मोवी अपने सबसे फैबरेट सुपर इस्टाय का नाम कमेंट बॉक्स में जरूरू बता हैं मिलते हैं दोस्तों एक नेस्ट वीडियो में नई ब्रिट के साथ अब तक के लिए दोस्तों धन्नावाद वीडियो को सपोर्ट करें चनल को सब्सक्राइब जरूरू करें करेंदों दोस्तों